हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज हमारे साथ जो RJS हैं Sangeeta Verma जी, इनकी स्टोरी जो है ये हम सबको सुननी चाहिए और इनकी स्टोरी इतनी इंस्पायरिंग है। लेकिन इनकी इस जर्नी, इस सक्सेस के बारे में बात करने से पहले मैं आपको पर्सनली कुछ बताना चाहता हूँ इनके बारे में कि जब RJS के interviews ऑनगोइंग थे तो हमारे मॉक interviews में संगीता जी बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेशन कर रही थी, बहुत सारे फीडबैक्स हम उनके साथ में डिस्कस कर रहे थे। तो तब जब मुझे इनकी पूरी स्टोरी के बारे में पहले से मुझे पता था, तो जब रिजल्ट आया RJS का तो मैं सच बता रहा हूं कि मैंने उनका नाम इंटेंशनली सर्च नहीं किया, क्योंकि मुझे ये डर था कि अगर इनका नाम नहीं मिला ना लिस्ट में तो मुझे बड़ा डिसअपॉइंटमेंट होगा। लेकिन जब मुझे ये बात पता लगी कि उनका सिलेक्शन हो गया है तो मेरा फर्स्ट रिएक्शन जो था ना वो ये था कि हार्डवर्क का रिजल्ट जो है वो हमेशा मिलता है। ये हमें नहीं पता होता कि कब मिलना है, आज मिलना है कि कल मिलना है या शायद परसों मिलेगा, कब मिलेगा कोई नहीं जानता। तो संगीता जी बहुत बहुत बधाई हो आपको।
Thank you so much sir.
और जितने भी RJS के सिलेक्शंस हुए हैं उसमें आपकी जो स्टोरी है ना वो बड़ी यूनिक स्टोरी है और आपकी जर्नी के बारे में ही बात करते हैं।
Ji.
इतना लंबा सफ़र आपने देखा है, जैसा कि आपने अभी बताया कि 8-10 साल का स्ट्रगल था RJS बनने का।
Ji sir. Ji sir.
आपने लगभग 5 अटेम्प्ट आपने RJS के दिए और interview आपने इससे पहले कितनी बार दिए थे?
जी सर। सर ये मेरा interview का फोर्थ अटेम्प्ट था।
ये आपका interview का फोर्थ अटेम्प्ट था।
जी।
और मुझे याद है कि जब आपके मॉक interviews हो रहे थे हमारे साथ, तब आपने मुझे ये बात पूछी भी थी, अ, संगीता जी ने ये बात पूछी थी कि सर अगर मुझसे interview में ये क्वेश्चन पूछा जाए कि आप इतने साल से RJS की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपने ये आइडिया ड्रॉप क्यों नहीं किया या आपने बहुत टाइम लगा दिया, तो हम लोग यही कह रहे थे, मैं उनको ये एडवाइस करा था कि आप तो ये कहना कि सपने चेज करने की कोई एज नहीं होती, जब तक हमारे अंदर वो एनर्जी है, वो will power है, तब तक हमें सपनों को चेज करना चाहिए। और उन्होंने इस बात को साबित करके दिखाया है। तो मुझे पर्सनली, मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे पर्सनल लेवल बहुत खुशी महसूस हो रही है।
Thank you so much sir.
आपने बहुत सारे लोगों को इंस्पायर किया है। और मैं हमारे जितने भी स्टूडेंट्स ये देख रहे हैं वीडियो, मैं उनको बता देता हूँ कि मैम मैरिड हैं, मैम का एक बेबी है और फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन फिर भी मैम ने इस एग्ज़ाम को क्रैक किया है। तो मैम एक बार आप पूरा ब्रीफ में बताइए कि सब स्टार्ट कैसे हुआ RJS का पूरा ड्रीम आपका।
सर एक्चुअली शादी के बाद में वही जैसे सभी के साथ होती हैं पारिवारिक ज़िम्मेदारियाँ, सब कुछ था।
हम्म, हम्म,
मदर इन लॉ की भी तबीयत ठीक नहीं थी, उनको कैंसर था, तो घर में रह के मैंने उनकी सेवा करनी शुरू की या फिर कोर्ट जाना मेरा पॉसिबल नहीं था, तो मैंने घर पे रह के RJS की तैयारी शुरू की।
हम्म, हम्म,
फिर RJS की तैयारी करते करते मुझे लगा कि हाँ मुझे इंटरेस्ट आने लगा लॉ में, मुझे इंटरेस्ट था ही और मैंने कहा मुझे अब जज ही बनना है।
हम्म।
मेरे मन में मैंने ये ठान लिया था कि अब मुझे कोर्ट जाना है तो जज बनकर ही जाना है, इसलिए मैं RJS की तैयारी करती रही सर।
हम्म। हम्म।
अ, ऐसा हुआ कि जब मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट दिया तो मेरा मेंस भी क्लियर हुआ, मैंने इंटरव्यू दिया तो और मेरे अंदर मोटिवेशन आ गया कि बिल्कुल मैं कर सकती हूँ।
हम्म।
फिर सेकंड अटैम्प्ट में सर मेरी बेटी थी, उसकी डेथ हो गई थी और और जी और सर मेरा जो मेंस था वो भी क्लियर नहीं हुआ था, तो बहुत ज़्यादा मुझे निराशा हुई, मैं बहुत दुखी भी हुई।
I am sorry to hear this.
लेकिन फिर सोचा कि ज़िंदगी को आगे बढ़ाया जाए और मैंने वापस से अपनी तैयारी करनी शुरू की, RJS की तैयारी शुरू की। उसके बाद में सर 2019 का मेरा मेंस क्लियर हुआ। आ, मेरा बेटा भी हो गया था उस टाइम, एक डेढ़ महीने का था और फिर उसको लेकर मैं इंटरव्यू देने के लिए गई, छोटा सा वो था। और
One and half month, forty five days का आपका बेटा था।
यस सर, बिल्कुल सर, उसकी स्पेशल एंट्री हुई थी एकेडमी में।
<laughs>
हाँ, तब इंटरव्यू दिया, लेकिन तब भी अनफॉर्चुनेटली मुझे सक्सेस नहीं मिली। काफ़ी दुख हुआ बच्चे के साथ में। फिर भी मैनेज करते करते मैंने सेकंड दो हज़ार इक्कीस वाला मैंने फिर से अटैम्प्ट दिया, इंटरव्यू दिया, आ, फिर से वही फेलियर, काफ़ी ज़्यादा दुखी हो गई थी सर। और फिर इसके बाद ये 2024 वाली वैकेंसी आई, तो मैंने पहले ही सोच लिया था ये मेरा लास्ट अटैम्प्ट है, इसके बाद मैं नहीं कर सकती अब, ठीक है। इस बार मेरे को करती तो मैं हमेशा हंड्रेड परसेंट ही थी, लेकिन इस बार मैंने कहा चलो एक बार और पूरी ताकत लगाई जाए, तो मैंने पूरी ताकत लगा के प्री मेंस किया, फिर इंटरव्यू का आया और काफ़ी सारे मॉक वगैरह दिए, आपके यहाँ भी लॉ प्रेप में दिए, आपकी गाइडेंस मुझे मिली सर, काफ़ी काम आई मुझे आपकी गाइडेंस इंटरव्यू में और मुझे इंटरव्यू बहुत अच्छे मार्क्स मिले सर और फाइनली मेरिट लिस्ट में नाम आया।
हम्म। हम्म। तो आपका फर्स्ट अटेम्प्ट कब था, कौन से ईयर में आपने फर्स्ट टाइम RJS दिया था?
अ, सर 2015 वाला था वो।
ओके, 2015 से 2024 पूरी 9 साल की तो ये एग्जामिनेशन देने की आपकी जर्नी रही।
जी सर। Yes sir, yes sir,
लेकिन वो जो एक कहते हैं ना कि हम कोशिश करते रहते हैं, करते रहते हैं, सो होप लूज नहीं करनी।
yes sir,
और आपने मतलब अपनी सारी जो आपको पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम्स थी उनको आपने साइड में रखा और उसके बाद भी आपने इन सब चीज़ों को ओवरकम करते हुए आपका सिलेक्शन हुआ। इसलिए मैं जेन्युइनली आपको बता रहा हूँ कि जब मेरा आपसे इस बारे में डिस्कशन हुआ था आपके इंटरव्यू से पहले, तो मैं मुझे रियल में लगा कि आपका होना चाहिए। मैं एक कहते ना कि एक, एक प्रेयर जो थी वो मुझे लगा कि अगर कोई इंसान इतना डिजर्विंग है और इतना पैशनेट है तो सिलेक्शन होना चाहिए।
thank you so much.
एंड आई फील मतलब मुझे पर्सनली इतनी खुशी महसूस हो रही है आपका रिजल्ट देख के, क्योंकि आपका रिजल्ट जो है वो सिर्फ आपको और आपकी फैमिली को नहीं, ऐसी बहुत सारे यहाँ पे जो लोग देख रहे हैं, बहुत सारी जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं जो कि मैरिड हैं, जिनको लग रहा है कि उनकी फैमिली, उनकी फैमिली है, उनके बच्चे हैं, तो उन सबको संगीता जी से सीखना चाहिए कि उन्होंने उस अपनी जील को कभी भी छोड़ा नहीं, ड्रॉप नहीं किया कि मुझे करना है तो करना है।
Yes sir, thank you.
और इतने साल तक अपने आप को मोटिवेटेड रखना ये अपने आप में एक बड़ा चैलेंज होता है।
ये ये सर ये सबसे बड़ी चीज़ होती है एक अपने आप को, और ये सेल्फ मोटिवेशन होता है सर।
हम्म।
को अगर हम किसी को देखते हैं मोटिवेट तो कुछ दिनों के लिए हम मोटिवेट रहेंगे, लेकिन ये जो इतने सालों का जो मेरी जर्नी जर्नी रही, ये सेल्फ मोटिवेशन की वजह से कि मुझे करना ही है, मुझे जज बनना ही है, तो यही ज़ील थी मेरे अंदर और इसी वजह से मैं इतने आगे तक आ पाई।
लेकिन बिल्कुल। तो अब क्या रिएक्शन क्या है आपकी फैमिली का, आपके हस्बैंड का?
सर बिल्कुल सर, बहुत ज़्यादा सब लोग बहुत खुश हैं, बहुत ही ज़्यादा। मतलब हमने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इतने ज़्यादा हम खुश होंगे, इतनी बधाइयाँ, इतना सब कुछ, एकदम से लाइफ चेंज हो गई है।
हाँ।
बहुत अच्छा लग रहा है सर, बहुत बहुत।
आप अपने आप में अब एक वीआईपी बन गई हैं, आप सेंसेशन बन गई हैं इनफैक्ट, क्योंकि एस्पिरेंट्स के लिए आप एक एक बहुत बड़ा आपने एग्जाम्पल जो है आपने एक सेट किया है, उनको एक बहुत डायरेक्शन देने का आपने काम किया है। तो अब बात करते हैं इंटरव्यू की, क्योंकि आपको इंटरव्यू से बड़ा डर लगता था, तो how was your interview, कैसे क्वेश्चंस पूछे आपसे?
Yes sir. सर इंटरव्यू मेरा अच्छा रहा, बट ज़्यादा अच्छा मैं नहीं कहूँगी क्योंकि मुझसे जाते शुरुआत में आर्बिट्रेशन पूछ लिया जो कि सिलेबस में नहीं था।
हम्म। हाँ हाँ।
तो मुझे मैं काफ़ी सारे वो आर्बिट्रेशन के काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे सर ने जाते के साथ ही, और मैं उसमें सॉरी सर सॉरी सर मैंने बोला, मैंने कहा सर मुझे याद नहीं, और शायद एक दो मैंने जवाब गलत भी दिए होंगे क्योंकि उन्होंने मुझसे कुछ क्रॉस में भी पूछा था।
हाँ। हम्म। हाँ। जी।
ठीक है सॉरी शुरुआत मेरा। उसके बाद में जो दूसरे सर थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ पूछा तो वो मैंने बता दिया, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अ, इसके बाद में सर मेरा सीआरपीसी में सर ने मुझसे पूछा, एक्चुअली क्रिमिनल मेरा फेवरेट है, तो उन्होंने जैसे सीआरपीसी में जो पूछा तो मैंने उसके बहुत अच्छे से आंसर्स दिए, बहुत अच्छे से उन्होंने कई काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे थे ट्रायल में से, मैंने अच्छे आंसर दिए।
हम्म। हम्म।
अ, मतलब अच्छा रहा इंटरव्यू। लेकिन मैं बाहर आई तो जैसे शुरुआत है कि फर्स्ट इंप्रेशन जो होता है वो मेरा थोड़ा सा ख़राब रहा, तो मैं इतनी ज़्यादा श्योर नहीं थी कि मुझे अच्छे ना मार्क्स मिलेंगे इंटरव्यू में।
हम्म। वो तो खराब हुआ। हाँ।
तो सब मुझे पूछ रहे थे कि कैसा इंटरव्यू रहा, मैं मैंने कहा ज़्यादा अच्छा तो नहीं रहा। मैं लास्ट में सर ने जो पूछा तो वो ज़्यादा अच्छे से मैंने बताया, तो मैं देखते हैं क्या, तो मैं मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि मेरा इंटरव्यू तो इतना अच्छा नहीं गया है, पता नहीं इस बार भी होगा कि नहीं होगा, बस ऐसे ही था सर।
हाँ। नहीं होगा।
पर इस बार थोड़ी पोस्ट अच्छी थी तो शायद एक कहीं ना कहीं मन में था कि हो सकता है आ जाए, नाम आ जाए, तो यही रहा सर।
हो सकता है। नहीं संगीता जी, यहाँ पे मैं दो एस्पेक्ट बताऊंगा कि अगर हमें कुछ क्वेश्चंस का आंसर इंटरव्यू में नहीं आ रहा, वो ये डिफाइन नहीं करता कि हमें मार्क्स कम हो जाएंगे।
जी।
दैट्स ओके, ये सबके साथ होता है। आपने जैसे कि आर्बिट्रेशन की बात की, तो हमने मॉक इंटरव्यूज जब मैंने पर्सनली कंडक्ट किए थे, बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स थे जिनसे मैंने आर्बिट्रेशन पे क्वेश्चंस पूछे थे, लेकिन वो शायद जब आपका मॉक हुआ तब हम आर्बिट्रेशन के बारे में बात नहीं कर पाए।
जी सर। जी सर। जी sir.
और ये पॉसिबल भी नहीं होता कि एग्जैक्टली कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा। हम एक डायरेक्शन जो है वो इंटरव्यू की डिसाइड कर सकते हैं, उसके अराउंड क्वेश्चंस प्रिपेयर कर सकते हैं।
Yes sir, yes sir.
लेकिन एग्जैक्टली क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा ये तो अनप्रिडिक्टेबल है, it's a game of luck.
Yes sir. Yes sir, बिल्कुल।
तो बाकी फिर आपने मेंस के लिए आपने क्या अप्रोच रखी, आपने क्या एक डिफरेंस देखा अपनी प्रिपरेशन में कि जब आपने पहली बार प्रिपरेशन शुरू की थी और इस बार जब आपने प्रिपरेशन की?
अ, सर अ, ये रहा इस बार मैंने थोड़े जैसे कीवर्ड्स पे ज़्यादा फोकस किया।
हम्म।
इस बार पहले तो क्या होता था सर, मैं जैसे गाइडेंस नहीं थी, एक्चुअली मेरी फैमिली में कोई है ही नहीं अ, इस फील्ड में, लॉ किसी ने किया ही नहीं है।
हाँ। हम्म। ये मैं जानना चाहता था क्योंकि कई बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं, उनको ये भी जानना है कि जिनका सिलेक्शन हुआ है वो किस फैमिली से आते हैं, उनका बैकग्राउंड क्या है।
यस सर।
तो मैं सब सबके साथ ही क्लियर कर रहा हूँ। अब आपने खुद ही बता दिया है कि आपकी फैमिली में कोई इस फील्ड से नहीं है।
कोई नहीं है। अ, बाकी मेरे जो फादर है वो कॉलेज के रिटायर्ड प्रिंसिपल रहे हैं, लेकिन लॉ की लॉ किसी ने नहीं किया, इस फील्ड में कोई भी नहीं है, तो मेरे पास गाइडेंस की कमी रही थी हमेशा से।
हम्म। हम्म। हम्म।
अ, इस बार सर मैंने एक कोचिंग में अ, थोड़ा सा मेंस के लिए मैंने मैंने कहा एक बार मेंस में रिटर्न में नंबर अच्छे बढ़ जाएं तो इंटरव्यू पे अपन डिपेंड नहीं हो, होंगे।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैंने मेंस के लिए थोड़ा सा टेस्ट सीरीज़ का मैंने किया, लेकिन टाइम ही नहीं दिया हाई कोर्ट ने, फोर्टी फाइव डेज़ में पेपर कंडक्ट करवा लिया।
हम्म। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मैंने आठ से दस पेपर लिखे होंगे, तो उसमें मैंने ज़्यादातर कीवर्ड्स पे फोकस किया।
हम्म। ओके।
तो कीवर्ड्स में मैंने फोकस किया तो मुझे लगा कि हाँ शायद मेरी पहले से अच्छी प्रिपरेशन है और मेंस मेरा निकलेगा ही निकलेगा, क्योंकि मेरा हर बार मेंस निकले तो, तो ये तो मैं श्योर थी कि मेंस निकलेगा।
हम्म।
तो आगे मैंने कहा देखते हैं इंटरव्यू कैसा होता है। इंटरव्यू की थोड़ी सी मैंने काफ़ी सारे मॉक वगैरह दिए, आपके यहाँ भी मॉक दिए दो और काफ़ी जगह भी दिए, तो तैयारी इस बार थोड़ी सी अच्छी की।
तो जो बेराक के जो कीवर्ड्स होते हैं वो आपने इस बार अपने आंसर में ऐड किए, क्योंकि वो ऐड करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उससे वो हमारी जो आंसर की क्वालिटी इंप्रूव होती है।
जी सर। जी सर। Yes sir. यस सर, बिल्कुल।
और ऐसे राइटिंग के लिए आपने क्या किया?
सर ऐसे राइटिंग के लिए तो अ, ये होता है कि इस बार जैसे हर बार ऐसे ही होता है, इंग्लिश के ऐसे आप तैयार कर ही नहीं सकते, तो जो कुछ होते हैं लिमिटेड जैसे लॉ से रिलेटेड जो भी होते हैं उनको मैंने अच्छे से प्रिपेयर किया और वहाँ पर अपनी थॉट्स ही चलती है सर एग्ज़ाम हॉल में तो तो बस वही है सर जो लिमिटेड जो है जैसे जस्टिस डिनाइड, जस्टिस डिले, तो इस तरह के जो थे लॉ से रिलेटेड सिर्फ थॉट आनी चाहिए, बाकी तो सब पेन चलता है अपने आप से।
हम्म। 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 हम्म, ट्रू। हाँ। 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 हम्म। और आपने हिंदी इंग्लिश के लिए क्या कुछ अलग किया आपने?
नहीं सर, हिंदी इंग्लिश के लिए सिर्फ यही अ, जो ऐसे वगैरह जो लिमिटेड जो होते हैं, ज़्यादा मैंने उन पे काम नहीं किया।
हम्म। हम्म।
मैंने लॉ पे फोकस किया, हिंदी इंग्लिश का मैंने किया क्योंकि मुझे पता है मैं हिंदी मीडियम की स्टूडेंट हूँ, तो मैं हिंदी कर सकती हूँ, मैं हिंदी लिख सकती हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
और इंग्लिश को मैंने ज़्यादा मैंने फोकस किया और इंग्लिश के जो एसेस थे मैं उनको काफ़ी लिखती थी, याद कर करके बहुत लिखती थी मैं।
फोकस किया।
तो शुरुआत मैंने कहा एक शुरुआत अच्छी हो जाए, उसके बाद फिर अपनी थॉट्स चलती हैं।
तो मीडियम, कई स्टूडेंट्स को ये भी लगता है कि मीडियम भी एक प्रॉब्लम है, मैं हिंदी से मीडियम से हूँ या मैं इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश मीडियम से हूँ, तो वो भी कोई ऐसा डिफरेंस क्रिएट नहीं होता, वो सब परसेप्शन है, वो सोच है बस।
जी सर। यस सर, मैं हिंदी मीडियम से हूँ और मेरा हुआ, तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर आप मेहनत करेंगे, डेडिकेशन है तो होता है।
हाँ। बिल्कुल। तो आपने ये कंसिस्टेंट प्रिपरेशन कैसे रखी? आप मतलब ऐसे होता है क्योंकि इतना लंबा टाइम था तो आपने अपने आप को मोटिवेटेड कैसे रखा?
Yes sir.
क्योंकि हो सकता है ना कि ऐसा भी रहा होगा कि आपके आसपास हमारे कुछ ऐसे लोग होते हैं, I am sure आपके पास ऐसे, आपके आसपास ऐसे लोग नहीं रहे होंगे, लेकिन बहुत बार लोग कहते हैं कि कब से प्रिपरेशन कर रहे हो, कब से पढ़ाई कर रहे हो।
Yes.
कोई भी मतलब रैंडम पर्सन आके हमें ऐसे कमेंट कर देता है और हमें मतलब लोग डिस्करेज कर देते हैं, राइट?
Yes sir.
तो आपके साथ भी ऐसा हुआ कि किसी ने आपको ऐसे कहा हो कि
Sir बिल्कुल, काफ़ी लोग कहते थे कि कब तक, बहुत हो गया, अब तो कुछ और करना चाहिए, कोर्ट जाना चाहिए।
हम्म।
काफ़ी लोगों ने बोला, लेकिन उनके यही वर्ड्स मेरे लिए इंस्पिरेशन थे, मुझे करके दिखाना है, जो मैं कर रही हूँ ना, मुझे करके, मुझे फाइनली करके दिखाना है।
हम्म। हम्म। मुझे
तो बस यही रहा एक कि बनना ही है।
मुझे, मुझे याद है कि जब आपने कहा था कि सर अगर इसमें नहीं हुआ तो क्या होगा, तो मैंने कहा था आप एडीजे बनोगे।
हाँ सर।
<laughs> तो आप लेकिन बनोगे ज़रूर।
जी।
तो वो जो एक कहते हैं ना कि हम बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको ये लगता है कि हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा या रिजल्ट मिलेगा ही नहीं, लेकिन आपकी स्टोरी ये प्रूव करती है कि अगर आप में ज़िद है, वो एक मैंने ये एक न्यूज़पेपर है दैनिक भास्कर, उनकी ये लाइन थी, स्लोगन था उनका, जिद करो दुनिया बदलो।
जी सर। जी सर।
तो आपने उसको साबित किया है कि अगर आप में जिद है तो ईश्वर भी आपकी मदद करने ज़रूर आएंगे और आपका लक आपका साथ ज़रूर देगा।
जी सर।
इंटरव्यू में हो सकता है कि हर क्वेश्चन का आंसर ना आए, लेकिन फिर भी आपने जिन क्वेश्चंस का आंसर किया होगा, I am sure कि बोर्ड उन आंसर से इंप्रेस हुआ और इसलिए आपको मार्क्स दिए।
जी सर। जी सर, बिल्कुल।
तो आपके बाकी क्या, आपके फादर मदर उनका क्या रिएक्शन है, आपके आपके बेटे का क्या रिएक्शन है?
बहुत खुश है सर, बहुत खुश है सर। वो आ, अभी वो छोटा है, फाइव इयर्स उसने कंप्लीट किए हैं, तो उसको ये तो पता है मम्मा जज मेरे पापा आज ही बोला था पापा मम्मा जज कब तक बनेगी, बोले बेटा बन गई जज तो।
हाँ। <laughs> हाँ।
तो मतलब बहुत खुश है सब लोग, बहुत अच्छा सब लोगों का फीडबैक आ रहा है, सब लोग बहुत बधाइयाँ दे रहे हैं, जिनसे सालों से कनेक्शन नहीं था वो लोग कनेक्ट हो रहे हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है सर.
हाँ। हाँ, तो वो सब लोगों को लग रहा है कि हाँ बहुत आपने जो स्ट्रगल था इतने साल का वो फाइनली पे ऑफ कर दिया।
Yes sir. Yes sir. जी सर।
तो अ, संगीता जी बताइए, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं और स्पेशली जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं, क्योंकि उनके ऊपर भी क्या होता है, फैमिली का प्रेशर होता है कि अभी शादी करनी है आपकी, राइट, फिर इन लॉज का भी प्रेशर होता है, बहुत सारे ऐसे केसेस भी होते हैं और उनको लगता है कि उन्हें प्रॉपर कोई गाइड नहीं करने वाला।
जी सर। जी सर। जी सर।
आपके केस में ये सारी चीज़ें हुई है, कोई गाइड करने वाला नहीं था फैमिली में, कोई लॉ बैकग्राउंड से नहीं था आपकी फैमिली में, बट आपकी फैमिली ने आपको सपोर्ट किया, आपकी फैमिली ने आपको इनकरेज किया।
जी सर। जी सर। यस सर।
लेकिन इनकरेज करने के साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि हम खुद कितना मोटिवेटेड है, हम कितना टाइम डिवोट कर रहे हैं। तो I am very sure कि आपने बहुत सारे सेक्रीफाइसेस भी किए होंगे इसके लिए, इस एग्जाम के लिए भी किए होंगे।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर।
जैसा कि आपने बताया कि आपका बेटा 45 डेज का था और 45 डेज में आप जाके इंटरव्यू दे रहे हो, वो अपने आप में वो आपके उस सेक्रीफाइस को प्रूव करता है।
यस सर. Yes yes sir.
बट फिर भी मैं मतलब ये आपसे जानना चाहूँगा कि आप क्या मैसेज देना चाहेंगी कि जो लोग अब प्रिपेयर कर रहे हैं, जिनको लगता है कि यार बहुत हो गया, बस अब मुझे कुछ और करना है, अब मुझे RJS की प्रिपरेशन नहीं करनी, उन लोगों को आप क्या कहना चाहोगे?
Yes. सर मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर आप लोगों ने ज़िद ली है कि मुझे जज बनना है तो नेवर गिव अप, बस मैं यही कहना चाहूँगी।
<laughs> क्योंकि शायद जज बनने की सब
मैंने मैं मैंने सर यही किया, मैंने गिव अप नहीं किया और इस वजह से आज मैं यहाँ हूँ।
हाँ।
तो मैं बस यही कहना चाहूँगी कि गिव अप मत कीजिए, अपने सपने को अपने अंदर जियो, बिल्कुल ज़िंदा रखिए।
जिंदा रखिए, अपने सपने को अपने जिंदा रखिए, तभी ऐसी, ऐसे दिन आप देखोगे और ऐसी स्पेशल दिवाली भी तब आप देखोगे कि, और मुझे लगता है कि शायद ये दिवाली आप कभी नहीं भूलेंगी।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। बिल्कुल सर, कभी नहीं। बहुत अच्छी दिवाली, सब लोग बोल रहे हैं कि आपकी तो दिवाली से पहले ही दिवाली आ गई है। बिल्कुल आई है।
जी बिल्कुल बिल्कुल संगीता जी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत अच्छा लगा।
Thank you so much sir.
और वी रियली विश कि आप जब जुडिशरी में जाके जब आप कोर्ट में काम करें तो आप इसी तरीके से आप अपने काम के प्रति ईमानदारी को मेंटेन करते हुए आप काम करें और लोग जब आपकी कोर्ट में आए तो उनका जो जुडिशरी में भरोसा है वो और बढ़े।
बिल्कुल।
Sangeeta ji, thank you so much for joining us and congratulations, and we really wish कि आप ऐसे ही बहुत सारे आने वाले यंग एडवोकेट्स को इंस्पायर करते रहें।
Thank you so much sir, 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 thank you so much.
Thank you so much.